Hey everyone, welcome back to another video of life science zoology. आज इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं b.sc फर्स्ट ईयर का पेपर थर्ड, यूनिट थर्ड आज हम स्टार्ट करने वाले हैं, जो कि है biochemical makeup ऑफ protoplasm, यानी कि जीव द्रव्य का जैव रासायनिक संगठन किस तरीके से हुआ है वो हम आज डिस्कस करने वाले हैं। टॉपिक को स्टार्ट करने से पहले हमें पता होना चाहिए protoplasm एक्चुअली में क्या होता है। ऑल्दो इसके बारे में हम पिछले वीडियोस में पढ़ चुके हैं, लेकिन फिर भी एक बार रिपीट कर लेते हैं। अगर हम protoplasm की बात करें तो इससे पिछले वीडियो में हमने सेल के बारे में कंप्लीट पढ़ लिया था, ठीक है। तो फॉर एग्जांपल ये हमने एक सेल लिया है, कोशिका, ठीक है। कोशिका के अंदर क्या प्रेजेंट है? न्यूक्लियस, न्यूक्लियस प्रेजेंट है, ठीक है। सेल किससे कवर रहता है? प्लाज्मा मेम्ब्रेन से, जिसको आप सेल मेम्ब्रेन भी बोल सकते हो, प्लाज्मा मेम्ब्रेन या फिर सेल मेम्ब्रेन, ठीक है। तो जितना भी लिविंग मटेरियल प्रेजेंट होता है सेल के अंदर, ठीक है, उसको हम क्या बोलेंगे? Protoplasm, ओके। जितना भी लिविंग मटेरियल प्रेजेंट होता है सेल के अंदर उसे हम protoplasm बोलते हैं। हमें पता है जो सेल ऑर्गेनेल होते हैं जैसे कि माइटोकॉन्ड्रिया, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, ये सब कहाँ पर सस्पेंडेड रहेंगे? साइटोसोल में। अब साइटोसोल क्या होता है? फ्लूइड मटेरियल जो हमने डिस्कस किया था पहले, ठीक है। और अगर उसके साथ में क्या है, सेल ऑर्गेनेल भी प्रेजेंट है, तो उसको हम बोलते हैं cytoplasm. Cytoplasm ये क्या प्रेजेंट है? न्यूक्लियस। तो अगर हम बात करते हैं लिविंग मटेरियल की, सेल के अंदर लिविंग मटेरियल की, तो उसमें हम क्या बोलेंगे? Cytoplasm प्लस न्यूक्लियस क्या होगा? Protoplasm. इसको कंबाइन तरीके से हम बोलेंगे protoplasm, ठीक है। यानी कि cytoplasm प्लस न्यूक्लियस क्या हो गया? Protoplasm, जो कि क्या है? लिविंग मटेरियल प्रेजेंट है सेल के अंदर। तो अगर हम protoplasm की बात करते हैं तो उसमें हम प्लाज्मा मेम्ब्रेन को इंक्लूड नहीं करते हैं। प्लाज्मा मेम्ब्रेन को छोड़ करके जितना भी लिविंग मटेरियल सेल के अंदर प्रेजेंट है उसको कंप्लीट तरीके से हम क्या बोलेंगे? Protoplasm. तो protoplasm का biochemical makeup किस तरीके से हुआ है, यानी कि जैव द्र-, जीव द्रव्य का जैव रासायनिक संगठन किस तरीके से हुआ है, वो हम पढ़ने वाले हैं। Protoplasm के अंदर सेल ऑर्गेनेल भी प्रेजेंट है और न्यूक्लियस भी प्रेजेंट है, ठीक है। सेल ऑर्गेनेल जैसे कि माइटोकॉन्ड्रिया, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, ठीक है। अगर हम न्यूक्लियस की बात करें तो ये किन सब चीज़ों को मिलाकर के बने हैं, कैसे बने हैं, वो आज हम पढ़ने वाले हैं। तो बेसिकली 92 नेचुरली अकरिंग केमिकल कंपाउंड, यानी कि हमारे नेचर के अंदर 92 जो है वो नेचुरली अकरिंग कंपाउंड्स प्रेजेंट होते हैं, ठीक है।
जिसमें से अगर हम ह्यूमन बॉडी की बात करें, हमारे अंदर कितने प्रेजेंट है? 16 बायो एलिमेंट प्रेजेंट है। ठीक है, ह्यूमन बॉडी के अंदर कितने प्रेजेंट होते हैं? 16 बायो एलिमेंट होते हैं। वैसे protoplasm के अंदर 34 जो है बायो एलिमेंट प्रेजेंट रहते हैं। ह्यूमन बॉडी के अंदर कितने प्रेजेंट है? 16 प्रेजेंट है, जिसमें से 12 ऐसे बायो एलिमेंट होते हैं जो यूनिवर्सल होते हैं। यूनिवर्सल का मतलब ये हुआ कि जितने भी ऑर्गेनिज्म होते हैं उनका जो सेल है उनमें जो protoplasm है सिक्स, जो 12 बायो एलिमेंट है वो सब में ही मिलेंगे कॉमन तरीके से, मतलब वो यूनिवर्सल हो गए। ठीक है, तो कुछ जो है वो चेंज होते रहते हैं, किसी में दूसरा बायो एलिमेंट प्रेजेंट है, किसी में दूसरा बायो एलिमेंट प्रेजेंट है। अगर ह्यूमन बॉडी की बात करें, हमें कितने पढ़ने हैं? 16 बायो एलिमेंट पढ़ने हैं। उनमें भी फर्दर कैटेगराइज हुआ है, कुछ मेजर बायो एलिमेंट कहलाते हैं, कुछ माइनर बायो एलिमेंट कहलाते हैं, कुछ ट्रांस एलिमेंट कहलाते हैं। सबसे पहले हम मेजर बायो एलिमेंट के बारे में पढ़ेंगे कि मेजर बायो एलिमेंट क्या होता है। ठीक है, मेजर बायो एलिमेंट की बात आ, मतलब इसका क्या मतलब हुआ कि इनका जो परसेंटाइल होता है वो ज़्यादा होता है, मतलब ये ज़्यादा तादाद में प्रेजेंट होते हैं protoplasm में। ठीक है, तो मेजर बायो एलिमेंट कौन कौन से हो गए? Oxygen, carbon, hydrogen, nitrogen, calcium and phosphorus. जिसमें से सबसे ज़्यादा कौन प्रेजेंट है? ऑक्सीजन। ऑक्सीजन का कितना परसेंट प्रेजेंट होता है protoplasm में? 62%। ठीक है, तो सबसे ज़्यादा कौन प्रेजेंट है? ऑक्सीजन प्रेजेंट है। उसके बाद आता है कार्बन। कार्बन कितना प्रेजेंट है? 20%। ऑल्दो जो ये हमने परसेंटेज यहाँ पे लिया है ये कहीं कहीं बुक में आपको चेंज होता रहेगा, चेंज मिलेगा। ठीक है, तो एवरेज मान के हम यहाँ पे चल रहे हैं। ठीक है, हाइड्रोजन का कितना परसेंटेज प्रेजेंट रहता है? 10%। नाइट्रोजन की अगर बात करें तो 3%। कैल्शियम कितना परसेंट है? 2.5%। फॉस्फोरस 1.14%। ठीक है, नेक्स्ट बात करते हैं माइनर बायो एलिमेंट की। मेजर क्या था? इनका जो परसेंटेज है वो ज़्यादा प्रेजेंट रहता है protoplasm में, तो हम इसको मेजर बायो एलिमेंट कहते हैं। माइनर बायो एलिमेंट क्या होगा? जिनका परसेंटेज जो है वो कम प्रेजेंट होगा। तो 99% जो पार्ट है protoplasm का किससे बना है? मेजर बायो एलिमेंट से। 1% कौन बनाता है? माइनर बायो एलिमेंट, इसलिए हम इसको माइनर कहते हैं, बहुत ही कम अमाउंट पे प्रेजेंट है। तो माइनर बायो एलिमेंट में कौन कौन से प्रेजेंट है? Sulphur, chlorine, sodium, magnesium and potassium. जिसमें से सल्फर का कितना अमाउंट प्रेजेंट है? 0.14% ये प्रेजेंट रहता है। क्लोरीन कितना है? 0.16%। सोडियम है 0.10%। मैग्नीशियम है 0.07%। पोटेशियम कितना प्रेजेंट है? 0.35%। तो इस तरीके से इनका परसेंटेज प्रेजेंट होता है किसके अंदर? protoplasm के अंदर। ठीक है, नेक्स्ट हम बात करते हैं ट्रेस ट्रांस एलिमेंट की। ठीक है, तो अगर हम ट्रेस एलिमेंट की बात करें तो ये लेस देन 0.01% प्रेजेंट होता है, मतलब बहुत ही कम अमाउंट में ये प्रेजेंट है protoplasm के अंदर। ठीक है, तो जो बहुत ही कम अमाउंट में प्रेजेंट है वो कौन कौन से हैं? आयरन, कॉपर, मैग्नीज, जिंक और आयोडीन, ठीक है। सबसे ज़्यादा कौन प्रेजेंट है? मेजर बायो एलिमेंट, उससे कम कौन है? माइनर बायो एलिमेंट। ऑल्दो इनका परसेंटेज भी बहुत ही कम है, वन परसेंट प्रेजेंट रहते हैं, ये नाइन्टी नाइन परसेंट जो है प्रेजेंट रहते हैं, लेकिन बहुत ही कम अमाउंट में ट्रेस एलिमेंट प्रेजेंट होते हैं और ये भी कंपाउंड फॉर्म में मिलेंगे, ठीक है, यौगिक फॉर्म में मिलेंगे, कार्बनिक और अकार्बनिक यौगिक में आपको मिलेंगे, ठीक है। तो ये ओवरऑल हमने बात करी कि कौन-कौन से बायो एलिमेंट्स प्रेजेंट होते हैं protoplasm के अंदर, ठीक है, आप इसको नोट कर सकते हो। नेक्स्ट हम डिस्कस करने वाले हैं कुछ बायो एलिमेंट जो होते हैं वो आपस में जुड़ करके क्या बनाते हैं, इनऑर्गेनिक कंपाउंड बनाते हैं, जैसे कि वाटर और मिनरल। कुछ बायो एलिमेंट आपस में जुड़ करके ऑर्गेनिक बायोमोलिक्यूल फॉर्म करते हैं, जैसे कि protein, carbohydrate, lipid and nucleic acid, ठीक है। तो bio element combine with each other and form inorganic compound, जैसे कि water and mineral, and organic biomolecule protein, carbohydrate, lipid and nucleic acid. तो सबसे पहले हम डिस्कस करने वाले हैं प्रोटीन के बारे में। तो स्ट्रक्चर में आपको दिखाई दे रहा होगा कुछ बीड्स प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। ये क्या है? अमीनो एसिड जुड़ करके क्या बना रहा है? प्रोटीन बना रहा है, ठीक है। तो ये छोटे-छोटे यूनिट, अगर हम एक यूनिट को, एक बीड को उठा करके उसका केमिकल कॉम्पोजिशन देखें तो कुछ इस तरीके का हमें दिखाई देगा। तो केमिकल कॉम्पोजिशन में हम क्या देखते हैं कि हाइड्रोजन प्रेजेंट है, ऑक्सीजन प्रेजेंट है और नाइट्रोजन प्रेजेंट है, ठीक है। तो ये क्या है? ऑर्गेनिक बायोमोलिक्यूल। अब जो प्रोटीन है वो सेल के अंदर कहाँ प्रेजेंट है? अगर हम बात करें प्लाज्मा मेम्ब्रेन की, तो हमने उसका जो है स्ट्रक्चर डिस्कस किया था, ठीक है। तो स्ट्रक्चर में हमने क्या देखा था, लिपिड की लेयर, बाई लेयर प्रेजेंट होती है और बीच बीच में जो है प्रोटीन प्रेजेंट होते हैं, कुछ पेरीफेरी प्रोटीन भी होते हैं। तो प्लाज्मा मेम्ब्रेन है, अगर सेल मेम्ब्रेन है तो उसमें क्या प्रेजेंट है? प्रोटीन प्रेजेंट है। नेक्स्ट हम देखते हैं लिपिड के बारे में, ठीक है। तो लिपिड का अगर हम केमिकल कंपोजिशन देखें तो कुछ इस तरीके का होता है। क्या प्रेजेंट है? कार्बन प्रेजेंट है, हाइड्रोजन प्रेजेंट है और ऑक्सीजन प्रेजेंट है, ठीक है। अब हम, ऑल्दो मैंने इसको हाफ ही बनाया है, ठीक है। तो अगर हम बात करें सेल के अंदर कहाँ प्रेजेंट है लिपिड, तो हमने सेल ऑर्गेनेल पढ़ा था गोल्गी अपरेटस, गोल्गी बॉडी भी बोलते हैं उसको, गोल्गी कॉम्प्लेक्स भी बोलते हैं। तो वहाँ पे प्रेजेंट रहता है, उसके अंदर लिपिड प्रेजेंट रहता है, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करते हैं कार्बोहाइड्रेट की। केमिकल कॉम्पोजिशन अगर हम देखें कार्बोहाइड्रेट का तो क्या प्रेजेंट है? Again carbon, hydrogen and oxygen present है। तो हम क्या समझते हैं यहाँ पे जो ऑर्गेनिक बायोमोलिक्यूल्स हैं तो ज़्यादातर उनमें क्या प्रेजेंट रहेंगे, या तो कार्बन से बनेंगे, ऑक्सीजन से बनेंगे, या फिर उसमें हाइड्रोजन प्रेजेंट रहेगा, ठीक है।
नेक्स्ट हम बात करते हैं nucleic acid की, ठीक है। nucleic acid यानी कि हमारा जो डीएनए है, आरएनए है, कहाँ प्रेजेंट होगा? ये न्यूक्लियस के अंदर प्रेजेंट होगा। नेक्स्ट हम इसका केमिकल कॉम्पोजिशन देखते हैं। केमिकल कॉम्पोजिशन की बात करें, अगे, अगेन क्या प्रेजेंट है? ऑक्सीजन प्रेजेंट है, कार्बन प्रेजेंट है और हाइड्रोजन भी प्रेजेंट है। फॉस्फेट ग्रुप को मिला करके, शुगर को मिला करके और नाइट्रोजन, नाइट्रोजनस बेस को मिला करके क्या बना है? ये हमारा nucleic acid, ठीक है। कहाँ प्रेजेंट है? न्यूक्लियस के अंदर प्रेजेंट है। तो ये हमने डिस्कस किए ऑर्गेनिक बायोमोलिक्यूल्स के बारे में, ठीक है। तो इस वीडियो में इतना ही। Thank you so much for watching this video and I will see you in the next one.